हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। जैसे कि आप सबको पता है, हमारी टीम ने competition GS study YouTube channel बनाया है। इस चैनल का उद्देश्य वनडे एग्जाम के हर विषय की हर टॉपिक की वीडियो को अपलोड करना है। जैसे कि आप सबको पता है, हमने बताया भी था, अभी केवल इस चैनल पर मैथ्स और reasoning की वीडियो ही आएगी। मैथ्स और reasoning की वीडियो मेरी ही आएगी। वैसे तो मैंने लगभग एक डेढ़ साल पहले मैथ्स और reasoning पढ़ाना शुरू किया था, लेकिन आप सबको पता है मार्च 2020 में से हमारे देश में लॉकडाउन है। जैसे कि एक वैश्विक महामारी है जिसे कोविड नाइन्टीन कहते हैं, उसने पूरी दुनिया को ही बदल कर रख दिया है और वैश्विक महामारी से अभी भी मुकाबला चल रहा है, अभी भी जीता नहीं गया है, लेकिन उम्मीद है भविष्य में बहुत जल्द वैश्विक महामारी से जीत जाएंगे, जैसे जैसे प्रोसीजर चल रहा है। तो इसीलिए जब से ही पढ़ाना बंद था, मार्च 2020 से ही पढ़ाना बंद था बिल्कुल, उसके बाद आज पहली बार पढ़ाना शुरू किया है और रीजनिंग्स और मैथ्स की वीडियो मेरी ही आएगी और धीरे धीरे हमारे चैनल पर और विषयों की वीडियो भी अपलोड होनी शुरू हो जाएगी। वैसे साइंस की वीडियो भी हो सकती है मेरी ही आए, हो सकती है दूसरे टीचर्स की आए, जैसा भी होगा वो तो देखा जाएगा, लेकिन अभी सिर्फ मैथ्स और reasoning की वीडियो से ही शुरू होगा। और आज हम reasoning की एक बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट पढ़ने जा रहे हैं। आज हम reasoning की बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है प्रॉब्लम बेस्ड ऑन नंबर, संख्या पर आधारित समस्या। इस यूनिट में हमने पांच टॉपिक को इंक्लूड किया है: number series, missing number, odd one out, analogy, coded equation. इन पांचों टॉपिक को हम सीक्वेंस से ही करेंगे। आज सबसे पहले हम number series को करेंगे, उसके बाद हम मिसिंग नंबर को करेंगे, उसके बाद हम ऑड वन आउट को करेंगे जिसे क्लासिफिकेशन भी कहते हैं, उसके बाद हम एनालॉजी को करेंगे जिसे सिमिलरिटी भी कहते हैं, उसके बाद हम कोडेड इक्वेशन को करेंगे जिसे अर्थमेटिक reasoning भी कहते हैं। आज हम number series को शुरू करते हैं। आज हम number series के टॉपिक को करते हैं। number series के किसी भी क्वेश्चंस को करने के लिए हमारे पास चार मेन लॉजिक है। number series का क्वेश्चंस करने के लिए सबसे पहले हमें पहला लॉजिक लगाना होगा, multiply plus minus one plus minus या डिवाइड प्लस माइनस।
ज्यादातर क्वेश्चंस number series के इसी लॉजिक से हो जाते हैं। कुछ क्वेश्चंस number series के इस लॉजिक से नहीं होते हैं तो उसे दूसरे लॉजिक से करते हैं, जिसे बोलते हैं स्टेप फॉर्म। कुछ क्वेश्चंस फिर भी बच जाते हैं तो वे मिक्स सीरीज के क्वेश्चन होते हैं। अगर तब भी क्वेश्चंस ना हो number series का तो इलॉजिकल क्वेश्चंस होता है, जिसका कोई पैटर्न ही नहीं होता, कुछ अलग सा होता है क्वेश्चंस, वो बिल्कुल संख्या पर आधारित होता है। लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस number series के पहले लॉजिक मल्टीप्लाई प्लस माइनस या डिवाइड प्लस माइनस से ही होते हैं। Number series के क्वेश्चंस हम करते हैं आज, तकरीबन 20-25 क्वेश्चंस के आसपास हम करेंगे। पहला क्वेश्चंस पाँच ग्यारह चौबीस इक्यावन एक सौ छः क्वेश्चन मार्क। सबसे पहले क्वेश्चन में मल्टीप्लाई प्लस माइनस या डिवाइड प्लस माइनस देखना होगा। अगर सीरीज बढ़ रही है, सीरीज इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, पाँच से ग्यारह, ग्यारह से चौबीस, चौबीस से इक्यावन, इक्यावन से एक सौ छह, यानी सीरीज बढ़ रही है तो मल्टीप्लाई प्लस माइनस देख लो। अगर सीरीज घट रही है, जैसे कि पांचवें क्वेश्चन में है, चौथे क्वेश्चन में है, पचास छब्बीस चौदह आठ, इसमें डिवाइड प्लस माइनस का लॉजिक लगेगा। अब सीरीज इंक्रीजिंग ऑर्डर में है यहाँ, तो मल्टीप्लाई प्लस माइनस देखो, पांच की मल्टीप्लाई क्या हमें करें जो ग्यारह के आसपास हो जाए, इंटू टू प्लस वन, पांच दूनी दस और एक ग्यारह, इंटू टू प्लस टू, ग्यारह दूनी बाईस और दो चौबीस, इंटू टू प्लस थ्री, चौबीस दूनी अड़तालीस और तीन इक्यावन, इंटू टू प्लस फोर, इक्यावन दूनी एक सौ दो और चार एक सौ छह। इसका मतलब हमें पता लगा है इसमें into two plus one, into two plus two, into two plus three, into two plus four, तो यहां पर इंटू टू प्लस फाइव हो रहा होगा। एक सौ छह दूनी दो सौ बारह और पांच दो सौ सत्रह इसका आंसर है। दूसरा क्वेश्चन पांच तेरह उनतीस इकसठ क्वेश्चन मार्क। जब भी सीरीज इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो सबसे पहले मल्टीप्लाई प्लस माइनस करो, पांच की मल्टीप्लाई करो, पांच की मल्टीप्लाई हम एक में भी कर सकते हैं, लेकिन पांच की मल्टीप्लाई एक में करने में पांच कम पांच, तेरह से बहुत दूर है। हमें मल्टीप्लाई ऐसे नंबर से करनी है जो इसके आसपास हो। पांच इंटू टू दस, कितना जोड़े तीन, पांच दूनी दस और तीन तेरह, इंटू टू प्लस थ्री, तेरह दूनी छब्बीस और तीन उनतीस, इंटू टू प्लस थ्री, उनतीस दूनी अट्ठावन और तीन इकसठ, इंटू टू प्लस थ्री, इकसठ दूनी एक सौ बाईस और तीन एक सौ पच्चीस, इसका आंसर।
तीसरा क्वेश्चन तीन दस इकतीस चौरानवे क्वेश्चन मार्क। सबसे पहले सीरीज इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, सबसे पहले multiply plus minus into three plus one, तीन तिया नौ और एक दस, इंटू थ्री प्लस वन, दस तिया तीस और एक इकतीस, इंटू थ्री प्लस वन, इकतीस तिया तिरानवे और एक चौरानवे, into three plus one, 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 यो यो आ गया दो सौ तिरासी। देखो चौरानवे गुणा तीन, तीन चौक बारह का दो हासिल किया, एक तीन नम सत्ताईस और एक अट्ठाईस और एक कितना हो गया दो सौ तिरासी। चौथा क्वेश्चन पचास छब्बीस चौदह आठ क्वेश्चन मार्क। अब सीरीज डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, सीरीज घटते क्रम में है। हमें लॉजिक तो पहला ही लगाना है, लेकिन अब लगाना है डिवाइड प्लस माइनस, क्योंकि सीरीज डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। अब तक सीरीज इंक्रीजिंग ऑर्डर में थी, सीरीज बढ़ते क्रम में थी, लेकिन अब सीरीज घटते क्रम में है। पचास के बाद छब्बीस है, इसलिए डिवाइड हो रहा होगा। पचास को कहां से डिवाइड करें जो छब्बीस आ जाए, छब्बीस के आसपास आ जाए। पचास को दो से डिवाइड करने पर पच्चीस आता है, लेकिन हमें छब्बीस बनाना है। पचास डिवाइड दो प्लस वन। आगे देखो छब्बीस डिवाइड दो प्लस वन, छब्बीस को दो से डिवाइड तेरह और एक चौदह। यहां देखो डिवाइड दो प्लस वन, चौदह को दो से डिवाइड सात और एक आठ, डिवाइड दो प्लस वन, आठ को दो से डिवाइड चार और एक पांच, पांच इसका आंसर। अगला क्वेश्चन पांच सोलह इक्यावन एक सौ अट्ठावन question mark. Series increasing order में है या सीरीज डिक्रीजिंग ऑर्डर में थी, अब इंक्रीजिंग ऑर्डर में है तो मल्टीप्लाई प्लस माइनस, पांच की मल्टीप्लाई क्या हमें करें जो सोलह के आसपास आ जाए, five into three plus one, पांच तिया पंद्रह और एक सोलह, मल्टीप्लाई थ्री से हुई तो आगे भी थ्री से करो, सोलह इंटू थ्री फोर्टी एट, लेकिन हमें फिफ्टी वन बनाना है तो क्या ऐड करना पड़ेगा तीन, पांच तिया पंद्रह और एक सोलह, सोलह तिया अड़तालीस और तीन इक्यावन, इक्यावन तिया एक सौ तिरपन और हमें एक सौ अट्ठावन बनाना है, अब पांच जोड़ना होगा। इसका मतलब लॉजिक क्या है, into three plus one into three plus three into three plus five, अब क्या होगा into three plus seven, one three five, इस बार सेवन ऐड होगा। एक सौ अट्ठावन की तीन में गुना, चार सौ चौहत्तर और इसमें सात ऐड करने के बाद आया चार सौ इक्यासी। इसमें हम शॉर्ट भी गुणा कर सकते हैं। इस एक सौ अट्ठावन को हम एक सौ साठ मानकर गुणा कर सकते हैं। एक सौ साठ की तीन में मल्टीप्लाई करके चार सौ अस्सी, हमने दो एक्स्ट्रा लिया, दो या छह घटा दो, कितना आया चार सौ चौहत्तर। अगर हम ऐसे गुणा करेंगे तो हम इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन हमें ऐसे गुणा कर कर ही देखनी होगी। एक सौ अट्ठावन को एक सौ साठ मानो, एक सौ साठ की सोलह तिया अड़तालीस, चार सौ अस्सी, कितना एक्स्ट्रा लिया दो, दो तिया छह, चार सौ अस्सी में छह घटा के चार सौ चौहत्तर। अगला क्वेश्चन चार सौ इक्यासी इसका आंसर आगा। एक सौ अट्ठावन तिया चार सौ चौहत्तर और प्लस सात चार सौ इक्यासी। अगला क्वेश्चन सात बारह उन्नीस अट्ठाईस उनतालीस question mark. Series increasing order में है तो पक्का मल्टीप्लाई प्लस माइनस से देखो, सात की मल्टीप्लाई क्या हमें करें जो बारह के आसपास आए, सिर्फ एक में, सात एकम सात प्लस पांच बारह, बारह एकम बारह, उन्नीस करना है तो कितना जोड़ना होगा सात, उन्नीस एकम उन्नीस, अट्ठाईस बनाना है तो कितना जोड़ना होगा नौ, अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, उनतालीस बनाना है तो कितना जोड़ना होगा ग्यारह। तो लॉजिक समझ में आया, into one plus five, into one plus seven, into one plus nine, into one plus ग्यारह, पांच सात नौ ग्यारह, इस बार कितना जुड़ेगा तेरह, उनतालीस एकम उनतालीस और तेरह बावन इसका आंसर। हमने छह क्वेश्चंस कर लिए हैं, अब हम सातवें क्वेश्चंस पे आते हैं। एक दो दस सैंतीस एक सौ एक क्वेश्चन मार्क। अभी तक हम कर रहे थे मल्टीप्लाई प्लस माइनस या डिवाइड प्लस माइनस। अब हम इसमें मल्टीप्लाई करके देखते हैं, एक में एक की मल्टीप्लाई और प्लस वन, अब दो में वन की मल्टीप्लाई प्लस क्या करें, दो एकम दो और आठ, कुछ लॉजिक सा नहीं बन रहा। Multiply one plus one, multiply one plus eight, अब मल्टीप्लाई वन प्लस ट्वेंटी सेवन, कुछ लॉजिक नहीं बन पा रहा है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को हम स्टेप फॉर्म से करके देखते हैं। स्टेप फॉर्म क्या है, दो नंबर के बीच का डिफरेंस निकालो। दो में से एक गया एक, दस में से दो गया आठ, सैंतीस में से दस गया सत्ताईस, एक सौ एक में से सैंतीस गया सिक्सटी फोर। अब हमें ये नंबर चाहिए जिससे हमें अगला नंबर मिल जाए। कुछ लॉजिक समझ में आ रहा है, एक आठ सत्ताईस चौसठ, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब, अब क्या होगा, पांच का क्यूब, एक सौ पच्चीस। स्टेप फॉर्म की एक कंडीशन है, एक और एक दो, आठ और दो दस, सत्ताईस और दस सैंतीस, चौसठ और सैंतीस एक सौ एक। अब हमें ये नंबर चाहिए तो एक सौ एक और एक सौ पच्चीस, दो सौ छब्बीस इसका आंसर आ गया। दोबारा समझिए, स्टेप फॉर्म से करने के लिए हमें क्वेश्चंस को सबसे पहले दो नंबर के बीच का डिफरेंस निकालना है। इन दोनों नंबर का डिफरेंस एक, इन दोनों नंबर का डिफरेंस आठ, इन दोनों नंबर का डिफरेंस ट्वेंटी सेवन, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सिक्सटी फोर। अब हमें ये नंबर चाहिए ताकि हमें अगला नंबर मिल जाए। अब हमें इस पैटर्न को समझना होगा, ये किस पैटर्न पर है, एक आठ सत्ताईस चौसठ, यानी एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब, पांच का क्यूब, एक दो तीन चार, अब पांच का क्यूब। अब अगला नंबर ढूंढने के लिए हमें स्टेप फॉर्म में पिछले दो नंबर को जोड़ना होता है, एक और एक दो, आठ और दो दस, सत्ताईस और दस सैंतीस, चौसठ और सैंतीस एक सौ एक, एक सौ पच्चीस और एक सौ एक दो सौ छब्बीस इसका आंसर। अगला क्वेश्चन, ये भी स्टेप फॉर्म से होगा, मल्टीप्लाई प्लस माइनस से नहीं होगा। इन दोनों नंबर का डिफरेंस दो, इन दोनों नंबर का डिफरेंस तीन, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सात, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सोलह, इन दोनों नंबर का डिफरेंस तीन में से गए एक, छह में से तीन गए तीन, बत्तीस। अब हमें ये नंबर चाहिए ताकि अगला नंबर समझ, ताकि अगला नंबर मिल जाए। अब हमें इस पैटर्न को नहीं पता कि ये किस किस सिस्टम पर आधारित है। ये फर्स्ट स्टेप है इसका। अगर फर्स्ट स्टेप से क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है तो सेकंड स्टेप बनाइए। यहाँ हमें फर्स्ट स्टेप से ही समझ आ गया था, एक आठ सत्ताईस चौसठ, यानी एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब, अब पांच का क्यूब। लेकिन यहाँ समझ नहीं आया। अब दूसरा स्टेप बनाइए, इन दोनों नंबर का डिफरेंस एक, इन दोनों नंबर का डिफरेंस चार, इन दोनों नंबर का डिफरेंस नौ, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सोलह। अब कुछ समझ आया, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर। अब यहां पर पांच का स्क्वायर होगा, पांच का स्क्वायर पच्चीस। स्टेप फॉर्म की कंडीशन, पिछले दो नंबर जोड़कर अगला नंबर बनता है, एक और दो तीन, चार और तीन सात, नौ और सात सोलह, सोलह सोलह बत्तीस। अब हमें ये नंबर चाहिए, पच्चीस और बत्तीस फिफ्टी सेवन। अब हमें आंसर इस नंबर का देना है। अब इन दोनों नंबर को जोड़कर ये आ गया एक सौ बीस। दोबारा समझिए, हमने पहला स्टेप बनाया, इन दोनों नंबर का डिफरेंस निकाला, पांच में से तीन गया दो, आठ में से पांच गए तीन, पंद्रह में से आठ गए सात, इकतीस में से पंद्रह गए सोलह, तिरसठ में से इकतीस गए बत्तीस। अब हमें फर्स्ट स्टेप में कुछ समझ नहीं आया, ये पैटर्न किस सिस्टम पर आधारित है।
दो, तीन, सात, सोलह, बत्तीस, इसलिए हमने दूसरा स्टेप बनाया। अब इन दोनों नंबर का डिफरेंस एक, इन दोनों नंबर का डिफरेंस चार, इन दोनों नंबर का डिफरेंस नौ, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सोलह। अब पैटर्न समझ में आया, एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, अब पांच का वर्ग पच्चीस। अब हमें ये नंबर चाहिए, ये नंबर हमें इसलिए चाहिए ताकि इस नंबर पे आ जाए हम। इन दोनों नंबर को जोड़कर ये नंबर मिलता है, इन दोनों नंबर को जोड़कर ये नंबर बनता है। हमने पच्चीस में बत्तीस जोड़ा सत्तावन, अब सत्तावन में तिरसठ जोड़ा एक सौ बीस। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी स्टेप फॉर्म का है। इन दोनों नंबर का डिफरेंस सात, इन दोनों नंबर का डिफरेंस उन्नीस, इन दोनों नंबर का डिफरेंस थर्टी सेवन, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सिक्सटी वन। अब हमें ये नंबर चाहिए ताकि ये नंबर हमारा आंसर आ जाए। अब हमने फर्स्ट स्टेप बनाया, इस स्टेप से भी हमारे हमारी समझ में कुछ पैटर्न नहीं आया। सात, उन्नीस, सैंतीस, इकसठ, हमें ये अंदाजा नहीं हो पा रहा कि कितने अंक बढ़ रहे हैं किसमें, इसलिए हम सेकंड स्टेप बनाते हैं। इन दोनों नंबर का डिफरेंस बारह, इन दोनों नंबर का डिफरेंस अट्ठारह, इन दोनों नंबर का डिफरेंस चौबीस। अब हमारी कुछ समझ में आया, बारह, अट्ठारह, चौबीस, यानी बारह में छह जोड़ा अट्ठारह, अट्ठारह में छह जोड़ा चौबीस, चौबीस में छह जोड़ा छह जोड़ा तीस। अब इन दोनों नंबर की सहायता से ये नंबर मिलेगा तीस और इकसठ इक्यानवे। अब इन दोनों नंबर की सहायता से ये नंबर मिलेगा इक्यानवे और एक सौ अट्ठाईस, दो सौ उन्नीस, दो सौ उन्नीस। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी स्टेप फॉर्म का है। इन दोनों नंबर का डिफरेंस तीन, इन दोनों नंबर का डिफरेंस चार, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सात, इन दोनों नंबर का डिफरेंस ग्यारह, इन दोनों नंबर का डिफरेंस अट्ठारह। अब हमें ये नंबर चाहिए ताकि अगला नंबर मिल जाए। फर्स्ट स्टेप बनाने पर क्या कुछ हमारी समझ में आया, तीन, चार, सात, ग्यारह, अट्ठारह। जी इस सीरीज को देखिए, चार, सात, ग्यारह, अट्ठारह, और इस सीरीज को देखिए चार, सात, ग्यारह, अट्ठारह, उनतीस, यही सीरीज रिपीट हो रही है। चार, सात, ग्यारह, अट्ठारह, उनतीस, यानी चार, सात, ग्यारह, अट्ठारह के बाद उनतीस आएगा। अब इन दोनों नंबर को जोड़कर हम ये आंसर दे सकते हैं सेवेंटी सिक्स। दोबारा समझिए, सबसे पहले हम number series का क्वेश्चंस करेंगे मल्टीप्लाई प्लस माइनस से। अगर मल्टीप्लाई प्लस माइनस से नहीं हो रहा है तब हम आएंगे स्टेप फॉर्म पर। स्टेप फॉर्म क्या है, दोनों नंबर का डिफरेंस निकालिए और पैटर्न समझिए। जैसे हमने सातवें क्वेश्चंस में करा, इन दोनों नंबर का डिफरेंस एक, इन दोनों नंबर का डिफरेंस आठ, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सत्ताईस, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सिक्सटी फोर। अब हमने इस पैटर्न को समझने की कोशिश की, ये पैटर्न हमारी समझ में आ गया। एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब। अगर इनका क्यूब हो रहा है तो इस बार पांच का क्यूब आएगा एक सौ पच्चीस।
स्टेप फॉर्म की बात भी है, पिछले दो नंबर को जोड़कर अगला नंबर मिलता है, एक और एक दो, दो और आठ दस, दस और सत्ताईस सैंतीस, सैंतीस और चौसठ एक सौ एक। अब एक सौ एक और एक सौ पच्चीस को मिलकर ये नंबर बनेगा दो सौ छब्बीस। इसी तरह हमने सारे क्वेश्चंस करे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें पहला पैटर्न समझ में नहीं आता, दूसरा स्टेप से समझ में आता है। जैसे यही क्वेश्चन था, इन दोनों नंबर का डिफरेंस दो, इन दोनों नंबर का डिफरेंस तीन, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सात, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सोलह, इन दोनों नंबर का डिफरेंस बत्तीस। अब पैटर्न हमारी समझ में नहीं आ रहा, दो तीन सात सोलह बत्तीस, इसलिए हमने क्या किया, दूसरा स्टेप बनाया। इन दोनों नंबर का डिफरेंस एक, इन दोनों नंबर का डिफरेंस चार, इन दोनों नंबर का डिफरेंस नौ, इन दोनों नंबर का डिफरेंस सोलह। अब पैटर्न हमारी समझ में आ गया, एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, इसलिए अब पांच का वर्ग होगा। अब इन दोनों नंबर की सहायता से हमने ये नंबर निकाला, अब इन दोनों नंबर की सहायता से हमने ये नंबर निकाला। इसी तरह हमने ये क्वेश्चंस किए। अब आगे के क्वेश्चंस करते हैं। अभी तक हमने दस क्वेश्चंस किए number series के। दस क्वेश्चंस में हमने पहला लॉजिक किया multiply plus minus, divide plus minus, फिर दूसरा लॉजिक किया स्टेप फॉर्म। अब हम तीसरे लॉजिक पे आते हैं मिक्स सीरीज। ऐसे क्वेश्चंस दो जो पहले दोनों लॉजिक से नहीं होंगे वो मिक्स सीरीज से होंगे। वैसे मिक्स सीरीज की एक पहचान भी है, कोई नंबर दो बार होता है, जैसे इसमें पांच पांच दो बार है। ऐसे क्वेश्चंस में हम मल्टीप्लाई प्लस माइनस भी नहीं कर सकते और स्टेप फॉर्म भी नहीं लगा सकते। अगर हम स्टेप फॉर्म लगाएंगे इन दोनों नंबर के बीच का डिफरेंस जीरो हो जाएगा, इन दोनों नंबर के बीच का डिफरेंस छः हो जाएगा, इन दोनों नंबर के बीच का डिफरेंस माइनस दो हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को हम मिक्स सीरीज से करते हैं। ऐसे ही जैसे इसमें तीन बार रिपीट हो रहा है चार, अब इसमें सीरीज पहचाननी होती है, दो पांच ग्यारह तेईस, तीन पांच नौ, इसमें एक अंक दो बार रिपीट है तो दो सीरीज है। नौ के बाद वाला अंक बताना है, यानी हमें इस सीरीज का अंक बताना है। तीन पांच नौ ग्यारह, तीन से पांच प्लस दो, पांच से नौ प्लस चार। उप, ऊपरली सीरीज में देखते हैं क्या हुआ है, दो से पांच प्लस तीन, पांच से ग्यारह प्लस छह, ग्यारह से तेईस प्लस बारह, यानी यहाँ प्लस तीन हुआ, यहाँ इसका डबल प्लस छह हुआ, यहाँ इसका डबल प्लस बारह हुआ। ऐसे ही नीचे प्लस दो, इसका डबल प्लस चार, अब इसका डबल प्लस आठ, नौ और आठ सत्रह इसका आंसर। अब जैसे इस क्वेश्चन में दो बार एक अंक रिपीट हुआ, दो सीरीज थी, ऐसे ही इस क्वेश्चन में एक अंक तीन बार रिपीट हुआ, इसमें तीन सीरीज है, इसे तीन तीन सीरीज से करते हैं। इस क्वेश्चन को इसका रिलेशन इससे है, प्लस तीन प्लस तीन, बीच वाले अंक का रिलेशन बीच वाले से है, प्लस दो प्लस दो प्लस दो। अब लास्ट अंक का लास्ट अंक से है, तीन चार और ये अंक हमें चाहिए, तीन में प्लस वन हुआ, चार में प्लस वन, यानी इसका आंसर पांच आ गया। अब ऐसे ही ये क्वेश्चन है, तीन चार नौ सोलह इक्यासी, इस क्वेश्चन को हम मल्टीप्लाई प्लस माइनस वन से नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम मल्टीप्लाई वन, तीन एकम तीन और एक चार, चार एकम चार और एक पाँच, तो मल्टीप्लाई प्लस माइनस से नहीं हुआ, स्टेप फॉर्म से भी नहीं होगा, तो इस मिक्स सीरीज है तीन नौ इक्यासी अगला अंक चार सोलह और ये देखते हैं क्या हुआ है, तीन का वर्ग नौ, नौ का वर्ग इक्यासी, ऐसे ही चार का वर्ग सोलह, सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन इसका आंसर। वैसे ज्यादातर एग्जाम में पहले दो लॉजिक के ही क्वेश्चंस आते हैं, multiply plus minus, divide plus minus या स्टेप फॉर्म। मिक्स क्वेश्चंस कभी कभार बहुत रेयर केस में आता है, ना के बराबर क्वेश्चंस आते हैं। वैसे तो इलॉजिकल क्वेश्चंस भी आ जाते हैं कभी कभार, जब एग्जाम में किस्मत खराब होती है तो कैसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। ऐसे ही हम दो तीन अब इलॉजिकल क्वेश्चंस करेंगे। वैसे मिक्स मिक्स सीरीज के क्वेश्चंस बहुत कम आते हैं, इलॉजिकल क्वेश्चंस बिल्कुल भी नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी अगर आ जाए तो इसलिए हमें पहले से तैयार रहना चाहिए। अभी तक हमने तेरह क्वेश्चंस कर लिए हैं, अब कुछ क्वेश्चंस हम इलॉजिकल करते हैं। वैसे तो एग्जाम में इलॉजिकल क्वेश्चंस आने के कोई चांस नहीं होते हैं दूर दूर तक, लेकिन फिर भी ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में आए हुए हैं। जैसे ये क्वेश्चंस हैं दो तीन पाँच सात क्वेश्चन मार्क तेरह उन्नीस, इस क्वेश्चंस को हम कैसे सोचें? ये क्वेश्चंस अगर एग्जाम में आ जाए ओनली सोचने से ही होगा, इसमें कोई लॉजिक काम नहीं करेगा। अगर हम ध्यान से दो तीन बार इनको पढ़े, दो तीन पाँच सात तेरह उन्नीस, दो तीन पाँच सात तेरह उन्नीस, अब हमें देखने पर पता लगा ये अभाज्य संख्याएं हैं, ये अभाज्य संख्याएं हैं, प्राइम नंबर, जिन्हें प्राइम नंबर कहते हैं। प्राइम नंबर ऐसे नंबर जो केवल एक और खुद से डिवाइड होते हैं। तो दो तीन पाँच सात, सात के बाद कौन सा प्राइम नंबर आता है? ग्यारह। तो इस क्वेश्चन का आंसर हुआ ग्यारह। इसका कोई लॉजिक नहीं है, ये खुद से ही करना पड़ता है सोचकर। अब पैटर्न समझ में आ गया, प्राइम नंबर है, क्वेश्चन हो गया एग्जाम में, वरना नहीं होता है। जैसे ये क्वेश्चन है दो सौ पचपन, तीन सौ छियासठ, चार सौ उनासी, छह सौ चौरासी। वैसे इलॉजिकल क्वेश्चंस करने के लिए एक ट्रिक और भी है, इन्हें इंडिविजुअल पढ़ना चाहिए। दो पाँच पाँच, तीन छः छः, चार सात नौ, छः आठ चार, अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, पाँच छः सात आठ, इस बार क्या आएगा नौ, पाँच छः सात आठ नौ। अब पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास, आठ का वर्ग चौसठ, इसी तरह नौ का वर्ग इक्यासी। तो आठ सौ इक्यानवे हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। दोबारा समझिए, पाँच छः सात आठ नौ। अब दो और पांच को क्या पढ़ सकते हैं, पच्चीस, पच्चीस क्या है पांच का वर्ग। तीन और छह को क्या पढ़ सकते हैं, छत्तीस, छत्तीस क्या है छह का वर्ग। इसी तरह हमने नौ का वर्ग इक्यासी कर दिया। लास्ट क्वेश्चन इकसठ बावन तिरसठ चौरानवे छियालीस। इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखने पर अगर हम पता लगा सकते हैं तो इकसठ को पलट दीजिए सोलह, बावन को पलट दीजिए पच्चीस, तिरसठ को पलट दीजिए छत्तीस, चौरानवे को पलट दीजिए उनचास, चौसठ को छियालीस को पलट दीजिए चौसठ। अब कुछ समझ आया, सोलह पच्चीस छत्तीस उनचास चौसठ। जी बिल्कुल डायरेक्ट वर्ग, चार का वर्ग, पांच का वर्ग, छह का वर्ग, सात का वर्ग, आठ का वर्ग, अब नौ का वर्ग इक्यासी, और यहां से इसे पलट दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर अट्ठारह। मैं फिर कह रहा हूं इलॉजिकल क्वेश्चंस आने का बहुत कम चांस है, बहुत रेयर केस में आता है। जब हमारी किस्मत ही खराब होती है तब क्वेश्चंस आता है, कभी कभार आता है। ये क्वेश्चन सीजीएल दो हज़ार तेरह में आया हुआ है, कभी कभार क्वेश्चंस आता है। ज्यादातर number series के questions multiply plus minus, divide plus minus या फिर स्टेप फॉर्म से ही हो जाएंगे। 99% क्वेश्चंस इन दोनों से ही हो जाएंगे। ओनली 1% क्वेश्चंस यहां पर आते हैं mix series illogical. Number series में कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट स्क्वायर से आते हैं, डायरेक्ट क्यूब से आते हैं। हम चार पांच क्वेश्चंस और करेंगे जो डायरेक्ट स्क्वायर से है, डायरेक्ट क्यूब से है। अगर क्वेश्चंस डायरेक्ट स्क्वायर या क्यूब से है फिर हमें लॉजिक लगाने की कोई जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट स्क्वायर से ही कर देंगे, डायरेक्ट क्यूब से ही कर देंगे। चार क्वेश्चंस और करते हैं। अभी तक हमने सोलह क्वेश्चंस किए हैं, अब चार क्वेश्चंस हो रहे हैं। जैसे कि हमने स्टेप फॉर्म किया है, मल्टीप्लाई प्लस माइनस किया है, ऐसे ही number series में कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट स्क्वायर या क्यूब से रिलेटेड होते हैं। जैसे ये क्वेश्चंस है चार सोलह छत्तीस सौ। अगर हम इसे ध्यान से देखें, दो का वर्ग, चार का वर्ग, छह का वर्ग और दस का वर्ग। इसका मतलब दो चार छह आठ, यहाँ क्या आएगा आठ का वर्ग, यानी इस क्वेश्चन का आंसर सिक्सटी फोर। अगर हमें डायरेक्ट सीरीज स्क्वायर या क्यूब की फॉर्म में नजर आ रही है तो डायरेक्ट स्क्वायर या क्यूब से ही करेंगे, फिर कोई लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं है। जैसे ये क्वेश्चन है जीरो सात छब्बीस तिरसठ एक सौ चौबीस, क्या ये नंबर किसी वर्ग या किसी क्यूब के आसपास है? जी बिल्कुल। सात के आसपास क्यूब क्या है आठ, छब्बीस के आसपास क्या है सत्ताईस, तिरसठ के आसपास क्या है चौसठ, एक सौ पच्चीस के आसपास क्या है? एक सौ चौबीस के, एक सौ पच्चीस और जीरो के आसपास क्या है? एक। तो इसका मतलब एक का क्यूब माइनस वन, देखिए एक का क्यूब, एक का क्यूब एक, एक में से एक गया जीरो, दो का क्यूब माइनस वन, दो का क्यूब आठ, आठ में से एक गया सात, तीन का क्यूब माइनस वन, तीन का क्यूब सत्ताईस, सत्ताईस में से एक गया छब्बीस, चार का क्यूब माइनस वन, चार का क्यूब चौसठ, चौसठ में से एक गया तिरसठ, पांच का क्यूब माइनस वन, पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में से एक गया एक सौ चौबीस। अब एक दो तीन चार पाँच छः, इस बार क्या आएगा छः, छः का क्यूब माइनस वन, छः का क्यूब दो सौ सोलह माइनस एक, दो सौ पंद्रह इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन दो नौ अट्ठाईस पैंसठ एक सौ छब्बीस, क्या ये क्वेश्चंस भी किसी क्यूब से रिलेटेड है? जी बिल्कुल। वन का क्यूब प्लस वन, टू का क्यूब प्लस वन, थ्री का क्यूब प्लस वन, फोर का क्यूब प्लस वन, फाइव का क्यूब प्लस वन, सिक्स का क्यूब प्लस वन, यानी दो सौ सत्रह। हमें सिर्फ इतना देखना है, दो नौ अट्ठाईस पैंसठ एक सौ छब्बीस, ये सभी नंबर क्यूब से एक ज्यादा है। एक के क्यूब से एक ज्यादा, दो के क्यूब से एक ज्यादा, तीन के क्यूब से एक ज्यादा, चार के क्यूब से एक ज्यादा, पांच के क्यूब से एक ज्यादा। लास्ट क्वेश्चंस आज की वीडियो का, इस, इस क्वेश्चन में स्टेप फॉर्म लगेगी। इन दोनों का डिफरेंस पॉइंट फोर, इन दोनों का डिफरेंस पॉइंट नाइन, इन दोनों का डिफरेंस वन पॉइंट सिक्स, इन दोनों का डिफरेंस टू पॉइंट फाइव। अब हमें ये नंबर चाहिए ताकि ये नंबर मिल जाए। अब ध्यान से देखो, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, पांच का वर्ग पच्चीस और छह का वर्ग छत्तीस। लेकिन एक अंक के बाद पॉइंट, एक के बाद पॉइंट, एक के बाद पॉइंट, एक के बाद पॉइंट, इसी तरह यहां भी एक के बाद पॉइंट। सात पॉइंट चार और तीन पॉइंट छह मिलाकर इसका आंसर हुआ ग्यारह। number series के क्वेश्चंस ज्यादातर प्रीवियस ईयर्स के करने चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और मैक्सिमम क्वेश्चंस इन दो ट्रिक से और इन दो से ही हो जाते हैं। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो मिक्स सीरीज पे आते हैं, इलॉजिकल के क्वेश्चंस वो कभी कभार आते हैं एग्जाम में, जब किस्मत ही खराब होती है तभी आते हैं एग्जाम में, वरना ज्यादातर क्वेश्चंस तो multiply plus minus one, divide plus minus और स्टेप फॉर्म से हो जाते हैं। कभी कभार क्वेश्चंस स्क्वायर के और क्यूब के भी आ जाते हैं, जैसे हमने क्वेश्चंस किए हैं। ज्यादातर क्वेश्चंस इन दो पर ही डिपेंड रहते हैं।